नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। पूरे देश भर में नवरात्र का त्योहार मनाया जा रहा है, डांडिया रास की धूम है, दुर्गा पूजा की रौनक चारों तरफ देखने को मिल रही है। पर इन त्योहारों में हिंदू मुस्लिम के बीच जमकर विवाद की भी खबरें सामने आ रही है। कई जगह से ऐसी खबरें सामने आ रही है कि डांडिया नाइट में जबरन मुस्लिम युवक घुस रहे हैं। कई आयोजनों में मुस्लिम युवकों की पिटाई भी की गई, यहाँ तक कि मुस्लिम युवक अपनी पहचान बदलकर Garba के कार्यक्रम में जा रहे हैं। ऐसी कई जगहों से खबरें सामने आ रही है। पर बड़ा सवाल यह है कि हिंदू धर्म के कार्यक्रम में मुस्लिम युवक किस मकसद से आ रहे हैं? शोभा यात्रा से इन मुसलमानों को इतनी नफरत है, पर Garba से इतना प्यार क्यों? क्या है इसके पीछे का मकसद? आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या जानबूझकर माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, ये कहने में बड़ा बुरा लगता है, अच्छा नहीं लगता है, लेकिन समय बदल रहा है, समाज की मान्यताएं भी बदल रही हैं, लोगों का व्यवहार बदल रहा है, सोच में बदलाव आ गया है। क्यों आया है? वैसे Garba में हिंदू मुस्लिम सब मिलके डांस करें, उसमें हिस्सेदार हों, इससे बेहतर स्थिति नहीं हो सकती।
बिल्कुल।
अच्छी बात है कि भाई मुस्लिम भी वहाँ पे आए, हिंदू भी आए, Garba का आनंद लें, घर जाएं। कई सारे Muslim Garba डांस टीचर्स भी जानता हूँ, लेकिन ताली एक हाथ से तो नहीं बजती, दोनों हाथ से ताली बजती है। जिस देश के अंदर में जो हिंदू मुस्लिम के बीच एक खाई जो बनते चली जा रही है, उसके लिए सिर्फ हिंदू जिम्मेदार नहीं है,
जी।
मुस्लिमों को भी अपने कंडक्ट पे इंट्रोस्पेक्शन करना होगा। भाई ऐसे क्या वजह है कि Madhya Pradesh के गृह मंत्री को यह कहना पड़ता है कि भाई कोई मुस्लिम युवक जो है वो Garba पंडाल के अंदर ना जाए? क्यों ज्यादातर Garba पंडाल के अंदर वो पोस्टर बाहर से लगा हुआ है, मुस्लिम युवक ना आए? कहीं कहीं ये लगा हुआ है कि सब अपना वैलिड I card दिखाएं।
जी।
एक तरीके से मुस्लिम युवकों को मना कर दिया गया है। कई जगह पे गिरफ्तारियां हुई, मारपीट की खबरें आ रही है, कहीं कोई शर्ट फटा हुआ दिख रहा है, कहीं पकड़ के पिटाई की जा रही है। ये अच्छा नहीं लगता।
जी।
अब इंदौर में बाहर लिखा हुआ है भाई आई कार्ड जो है अपना दिखा के आओगे,
हम्म।
आपने फर्जी आई कार्ड बना करके आप अंदर घुस गए, क्या जिद है भाई?
जी।
और जब वहां आपकी पहचान हो गई तो मारपीट वही थाना पुलिस जेल के अंदर डाला गया। तो ये माहौल क्यों बना, इसको समझने की जरूरत है। और मैं आपको कह दूं कि वर्तमान स्थिति में अगर कोई मुस्लिम युवक Garba के अंदर जाता है, उस पंडाल के अंदर जाता है जहां बाहर ये लिखा हुआ हो कि मुस्लिम्स आर नॉट अलाउड, आपको नहीं जाना चाहिए। यह कोई सरकारी फंक्शन नहीं है, ये नवरात्र के दौरान किया जाने वाला हिंदुओं के द्वारा एक पर्व और त्योहार का हिस्सा है। It is a religious function. मैं देख रहा था बड़ी बेशर्मी से ये मुस्लिम मौलवी मौलाना कि भाई ये तो बड़ा अन्याय हो रहा है मुसलमानों के साथ, पहले जाते थे अभी क्यों नहीं जाते, पहले तो सब मिलजुल के करते थे, अभी क्यों मना किया जा रहा है। ये सीए का फर्जी आंदोलन करने से पहले आपको समझ में नहीं आया? ये हिजाब के ऊपर तमाशा करने से पहले आपको समझ में नहीं आया? और वो Garba के अंदर जो मुस्लिम युवक जाना चाहते हैं तथाकथित सेकुलरिज्म को मजबूत करने के लिए, तो मुंह में दही जम गई थी कि जब ट्रिपल तलाक का मसला होता है, हिजाब का मसला होता है, सीए का मसला होता है, इसी तरीके से वो अपने ही मौलवी मौलानाओं के खिलाफ आवाज उठाए। मुस्लिम औरतें इनको हिजाब में चाहिए, लेकिन आंख सेकने के लिए इनको Garba के अंदर जाना है। ये तो नॉन इस्लामिक है। इस तरह का डांस इस्लाम में पाबंदी है।
जी।
और अगर आपको आस्था है तो आके पूजा करो। और ऐसी क्या बात है कि Garba के अंदर सिर्फ मुस्लिम युवक ही गेट क्रैश कर रहे हैं, मुस्लिम लड़कियों को मन नहीं करता, उसको तो तुमने बेरिया बांध करके घर में रख दिया, तुम ये तमाशा करने जा रहे हो।
जी।
इंदौर की घटना हुई, गुजरात से भी दो तीन जगह से खबर आई है कि मुस्लिम युवक घुसता है और वहां वो वीडियो बना रहा है। भाई किस लिए वीडियो बना रहे हो? सोशल मीडिया में लोगों को बदनाम करने के लिए। और अगर आना भी है, मैं तो यह कहता हूं कि भाई आओ, वाइफ के साथ आओ, परिवार के साथ आओ, अपनी सिस्टर्स, अपनी मदर्स, अपने सारे लोगों को लेकर के आओ, उनका स्वागत करना चाहिए। फिर इसमें कोई मनाही नहीं है। लेकिन जब आप इस तरीके से ग्रुप बना करके वीडियो बनाने के लिए, वहां पे छेड़खानी करने के लिए, वहां पे लव जिहाद जैसे पाप को अंजाम देने के लिए अपनी पहचान छुपाकर अगर आप Garba के लिए आ रहे हो तो पुलिस को तो कार्रवाई करनी पड़ेगी।
जी।
यह सेकुलरिज्म का ठेका सिर्फ हिंदुओं ने नहीं ले रखा है। क्या हम तो सेकुलरिज्म के नाम पे सब कुछ बर्दाश्त करते रहे हैं और आप अपनी इस्लामिक शिनाख्त के लिए और आइडेंटिटी के लिए आप तमाशा करेंगे? तो ये जो बवाल मच रहा है, मैं देख रहा हूं सोशल मीडिया में, वही तमाम तरह के वो जो पैरासाइट्स, सेकुलरिज्म का धंधा करने वाले लोग, सेकुलरिज्म के नाम पे कमाई करने वाले लोग, दुकान खोलकर सेकुलरिज्म की इंडस्ट्री चलाने वाले लोग, वो कह रहे हैं हाय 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 हाय, ये कितनी घटिया सोच है कि मुसलमानों को तुम रोक रहे हो। बिल्कुल रोकना चाहिए। पेशेंस की भी कोई सीमा है और ये सीमा अब कोई लांघे तो वो ठीक नहीं है। जो कार्रवाई, ये पब्लिक फंक्शन नहीं है, ये कनाट प्लेस नहीं है, ये जनपथ नहीं है, ये कोई सार्वजनिक काम नहीं है कि सरकार करवा रही है सब लोगों को घुसने दिया जाए। ये हिंदुओं के पर्व का एक हिस्सा है। मैं देख रहा था उस बेशर्म को, ये ओवैसी की पार्टी का स्पोक्स पर्सन, जिसने सिर्फ ट्वीट कर दिया था गणपति मोरिया, गणपति बप्पा मोरिया,
जी।
इसको माफी मांगनी पड़ी थी। और जब ये माफी ये मांगा तब जाकर के मामला शांत हुआ। आप यहां पे इस तरह का प्रयोजन करें, आप हार्डकोर इस्लामिक इथॉस को हिंदुस्तान में नाफिज करें, आप पीएफआई के साथ खड़े हो जाएं, पीएफआई को बैन किया जाए तो हाय तौबा मचाएं और ये कहें कि नहीं मुसलमानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है। वो पीएफआई जो ये कहे कोर्ट में जाकर के कि हिजाब तो हमारी पहचान है।
जी।
क्यों पहचान है? क्योंकि इस्लाम में तो बताया जाता है कि भाई किसी औरत के बाल को देखना भी पाप है, लड़कियों को सब कुछ ढक के रखना चाहिए। देखिए ईरान में लड़कियां बाल काट रही है, क्यों?
क्योंकि इन बाल को देख करके पुरुषों का मन भटकता है। ये बेसिक थ्योरी है। जब तुम उस एथॉस को फॉलो करते हो, Garba में तुम्हारा क्या काम है? Garba में तुम्हारा क्या काम है? तुम अपनी गंदगी को, गंदी मानसिकता को लेकर आप Garba के पंडाल के उस पवित्रता को भंग करने के लिए जाएंगे आप, तो आपका स्वागत नहीं किया जाएगा। मैं फिर कहता हूं, इसमें कोई हिंदू मुसलमान की बात नहीं है। वो किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, Garba जैसे पवित्र स्थल के अंदर, उस पंडाल के अंदर किसी गंदी मानसिकता के साथ कोई जाता हो, उसको तो उठा करके फेंक देना चाहिए। रही बात मुसलमानों की, आप आइए, आपका स्वागत है, पत्नी के साथ आइए।
लेकिन शांति और सुरक्षा के लिए भी मुस्लिमों पर बैन कितना जरूरी है, क्योंकि हनुमान जयंती हो या रामनवमी का शोभा यात्रा हो, उसे हमें नहीं भूलना चाहिए।
बहुत अच्छा पॉइंट आपने दिया। तब इनका सेकुलरिज्म जो है वो गड्ढे में चला जाता है। इनकी बस्तियों से हनुमान जयंती, हिंदू धर्म का कोई कोई यात्रा गुजरती तो उसमें तो पत्थर मारोगे, लेकिन Garba में वहां पे डांस चल रहा है, वहां पे हिंदू लड़कियां जो है उन्मुक्त होकर के डांस कर रही है, तो आपका जो है सेकुलरिज्म जाग जाता है, इथोस जाग जाता है। और अगर इतना ही ज्यादा आपको Garba करना है तो अपने मुस्लिम मोहल्ले के अंदर Garba का पंडाल बना लो और अपने में करो, क्या दिक्कत है? अपने में कीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, आज इस तरह की चीजें इस मुकाम तक इसलिए पहुंची हैं क्योंकि मुस्लिम समाज के अंदर कट्टरता का जहर डाला जा रहा है और मुस्लिम समाज उसका विरोध नहीं कर रहा। अभी तो Garba के पंडाल से बाहर निकाला गया है। मुस्लिम युवक युवतियां, नए जनरेशन के लोग इस पोंगे, ये ढकोसलेबाज मौलवी मौलाना उन कट्टरपंथियों का विरोध नहीं करेंगे, कल दफ्तर से बाहर निकाला जाएगा, स्कूल कॉलेज में आपको आइसोलेट किया जाएगा। क्यों? समय बदल रहा है, जहनियत बदलनी चाहिए। जो समय के साथ साथ खुद को बदलता नहीं है, समय उसको नाश कर देता है। ये बेसिक बात क्यों समझ में नहीं आ रही?
जी।
आप इस तरह के कट्टरपंथियों के बहकावे में आकर पूरे समाज को अंधकार की ओर लेकर के जा रहे हो, उसका आप विरोध नहीं करोगे तो आपके साथ हिंदू समाज या कोई दूसरा क्यों खड़ा होगा? ये आइसोलेशन का दौर अब शुरू हुआ है। ये पीएफआई वालों से अगर आपकी मुलाकात हो, मुस्लिम समाज के लोगों को कॉलर पकड़ के पूछे उनसे कि तुमने एक छोटे से स्कूल, उडुपी के स्कूल का मसला इंटरनेशनल लेवल तक लेकर चले गए कि हिजाब नहीं पहने तो स्कूल में हिजाब पहनेंगे लोग। ये हिंदुस्तान में ये इस्लाम का ये वर्जन कब से आ गया, कहां से आ गया? तो ताली तो एक हाथ से नहीं बजेगी। आप अपने आप को मेन स्ट्रीम से एक्सक्लूड करना चाहोगे तो मेन स्ट्रीम आपको क्यों अपने में समाहित होने देगा? क्यों आपका वेलकम किया जाएगा? ये हिंदू समाज का परेशानी नहीं है, ये एक बड़ा प्रॉब्लम है जिसे मुस्लिम समाज की महिलाओं को, यंग जनरेशन को सोचना पड़ेगा कि आपके आसपास जो दीवारें खड़ी की जा रही है, उस दीवारों को अगर आपने तोड़ा नहीं तो कैद हो जाएंगे आप। बाकी समाज का दूसरा हिस्सा वो तो आगे बढ़ता चला जाएगा, आप अंधेरे में आइसोलेटेड होकर के जिंदगी जीने को मजबूर हो जाएंगे।
धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो हनुमान जयंती हो या फिर रामनवमी की शोभा यात्रा, कुछ खास इलाकों से ये गुजरी तो इन पर पथराव किए गए। ये घटनाएं केवल किसी एक शहर या राज्य में नहीं हुई, देश के अलग-अलग राज्यों में इसी तरह की घटनाएं हुई थी। इन घटनाओं को लेकर सेकुलरिज्म में ब्लू टिक सर्टिफाइड लोगों ने खूब हंगामा किया। सभी का तर्क यही था कि उनकी सेकुलरिज्म की परिभाषा कहती है कि हिंदू धर्म से जुड़ी शोभा यात्राओं को मुस्लिम इलाकों से होकर नहीं गुजरना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि इससे मुस्लिम धर्म के कुछ कट्टरपंथियों की धार्मिक भावनाएं आहत हो जाती है। पर सवाल ये अब है कि हिंदुत्व फेस्टिवल में अब इस तरह की जबरन एंट्री क्यों कराई जा रही है या क्यों कर रहे हैं, इनका मकसद क्या है? आप कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।